Hello friends, welcome to my channel allaboutjobs में। फ्रेंड्स, IIT Tirupati की तरफ से एक बहुत ही अच्छे रिक्रूटमेंट के लिए नोटिफिकेशन निकल के आया है, जिसमें डिप्लोमा बी बी टेक वाले अप्लाई कर सकते हैं। फ्रेशर्स इसके लिए कम्प्लीटली एलिजिबल है। कोई भी एप्लीकेशन फ़ी नहीं रखा गया है, कोई भी एग्जामिनेशन नहीं रखा गया है। ऑनलाइन इंटरव्यू होगा। इसमें आपको सैलरी थर्टी थाउजेंड पर मंथ मिल जाएगी। ऑल ओवर इंडिया किसी भी स्टेट से आप लोग बिलोंग करते हो तो उसके लिए अप्लाई कर सकते हो। मैं इस वीडियो में डिटेल्स नोटिफिकेशन के बारे में डिस्कस करने वाला हूँ कि कौन सी पोस्ट निकल के आया है, उसके बाद एलिजिबिलिटी क्या रखा गया है, selection procedure and application procedure क्या होने वाली है। तो हर एक चीज़ एक एक करके डिटेल्स में डिस्कस करूँगा, तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा ताकि आप लोगों को हर एक इन्फॉर्मेशन अच्छे से समझ में आ जाए। तो नेक्स्ट चलते Official Notification की तरफ। तो फ्रेंड्स, ये है इसका Official Notification जो आप लोग देख पा रहे हो कि Indian Institute Of Technology Tirupati की तरफ से आया है। तो फ्रेंड्स, नोटिफिकेशन स्टार्ट करने से पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन को प्रेस कर दो ताकि आपको आने वाले सारी अपडेट मिल सके। और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा LIKE करें, कमेंट करें, शेयर करें और चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करें ताकि मैं मोटिवेशन मिले ऐसे अच्छे अच्छे नोटिफिकेशन आप लोगों के लिए लेके आने के लिए। तो स्टार्ट करते डिटेल्स नोटिफिकेशन की। तो फ्रेंड्स, फर्स्ट ऑफ ऑल ये कॉन्ट्रैक्चुअल जॉब है, कोई परमानेंट जॉब नहीं है। नेक्स्ट फ्रेंड्स, इसमें जूनियर टेक्नीशियन और सीनियर टेक्नीशियन पोस्ट के लिए वैकेंसी निकल के आया है। नेक्स्ट बात कर लेते हैं डिटेल्स पोस्ट के बारे में। तो फ्रेंड्स, फर्स्ट है जूनियर टेक्नीशियन के लिए, जिसमें एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में अगर आप लोग सिविल इंजीनियरिंग या तो मैकेनिकल इंजीनियरिंग में से तीन साल का डिप्लोमा किए हो तो इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। और इसमें अप्लाई करने के लिए आपके डिप्लोमा पे मिनिमम 65% मार्क्स होनी चाहिए। नेक्स्ट पोस्ट है सीनियर टेक्नीशियन के लिए, जिसमें एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में अगर आप लोग सिविल इंजीनियरिंग या तो मैकेनिकल इंजीनियरिंग में से चार साल का बी बी टेक की हो तो उसके लिए अप्लाई कर सकते हो। और इसमें अप्लाई करने के लिए आपके बी बी टेक में मिनिमम 65% मार्क्स होनी चाहिए। नेक्स्ट फ्रेंड्स, बात कर लेते हैं सैलरी के बारे में। तो फ्रेंड्स, जूनियर टेक्नीशियन पोस्ट के लिए आपको सैलरी ट्वेंटी थाउजेंड पर मंथ मिल जाएगी और सीनियर टेक्नीशियन पोस्ट के लिए आपको सैलरी थर्टी थाउजेंड पर मंथ मिल जाएगी। बात कर लेते हैं कॉन्ट्रैक्ट पीरियड की। तो फ्रेंड्स, यहीं पे आपको इनिशियली एक साल के लिए हायर किया जाएगा और उस एक साल में आपका परफॉर्मेंस चेक किया जाएगा। अगर आपका परफॉर्मेंस अच्छा रहा तो उसके बाद नेक्स्ट वन ईयर के लिए इसको एक्सटेंड कर दिया जाएगा, यानी कि आपका टोटल जॉब का ड्यूरेशन टू इयर्स तक रहेगी। नेक्स्ट फ्रेंड्स, अगर आप लोग सिविल इंजीनियरिंग पोस्ट के लिए अप्लाई करते हो तो उस केस में डिजायरेबल क्वालिफिकेशन पे आपका लेबोरेटरी और फील्ड टेस्टिंग में नॉलेज होनी चाहिए और उसके साथ आपका pavement materials, soil subgrade testing और इवैल्यूएशन पे एक्सपीरियंस मांगा गया है और उसके साथ आपका ऑटोकैड में ड्राइंग वगैरह में नॉलेज होनी चाहिए और उसके अलावा आपका book keeping, accounting, construction planning and project management पे एक्सपीरियंस मांगा गया है। बट अगर आपके पास डिजायरेबल क्वालिफिकेशन नहीं है तो भी आप लोग एसेंशियल क्वालिफिकेशन के बेसिस पे अप्लाई कर सकते हो। अगर आप लोग मैकेनिकल इंजीनियरिंग पोस्ट के लिए अप्लाई करते हो तो उस केस में आपका machine design, material characterization, instrument acquisition, data handling और उसके साथ आपका कैड वगैरह में नॉलेज होनी चाहिए और उसके साथ आपका प्लानिंग एंड प्रोजेक्ट मैनेजमेंट पे एक्सपीरियंस मांगा गया है। बट अगर आपके पास डिजायरेबल क्वालिफिकेशन नहीं है तो भी आप लोग एसेंशियल क्वालिफिकेशन के बेसिस पे अप्लाई कर सकते हो। और उसके अलावा आपका माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस में एक्सलेंट नॉलेज होनी चाहिए और उसके साथ आपका verbal and written communication skill अच्छी होनी चाहिए। नेक्स्ट पॉइंट, सिविल और मैकेनिकल इंजीनियरिंग के लिए जॉब डिस्क्रिप्शन का डिटेल्स यहीं पे मेंशन किया हुआ है, तो आप लोग आपके हिसाब से उसका डिटेल्स चेक कर लेना। बात कर लेते हैं एज लिमिट के बारे में। तो फ्रेंड्स यहीं पे मैक्सिमम एज लिमिट 28 ईयर्स तक रखा गया है। उसके अलावा अगर आप लोग S C, S T, O B C और पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट हो तो उन लोगों को as per government norms age relaxation मिल जाएगी। जैसे S C S T candidate के लिए 5 साल का, ओ बी सी कैंडिडेट के लिए 3 साल का और पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट के लिए 10 इयर्स के एज रिलैक्सेशन आपको मिल जाएगी। बात कर लेते हैं इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में। तो friends online application already start हो चुकी है और इसमें अप्लाई करने के लिए लास्ट डेट रखा गया है 21 जनवरी 2022। नेक्स्ट बात कर लेते हैं एप्लीकेशन प्रोसीड्योर के बारे में। तो फ्रेंड्स एप्लीकेशन प्रोसीड्योर यहीं पे ऑनलाइन रखा गया है। इसमें अप्लाई करने के लिए आपको एक सीवी बनानी पड़ेगी जिसमें आपको आपका पर्सनल डिटेल्स यानी कि आपका name, date of birth, communication address, permanent address, आपका कॉन्टैक्ट नंबर और ईमेल आईडी मेंशन करना होगा और उसके साथ आपको आपके एजुकेशनल क्वालिफिकेशंस का डिटेल्स आपको मेंशन करना होगा। और अगर आपके पास कोई भी एक्सपीरियंस है तो एक्सपीरियंस का डिटेल्स आप लोगों को सीवी पे मेंशन करना होगा और उसके साथ आपको सीवी के टॉप राइट कॉर्नर पे एक recent colour passport size photograph attach करना होगा। और ये सब इन्फॉर्मेशन आपको अच्छे से सीवी में मेंशन करने के बाद उसका सॉफ्ट कॉपी और उसके साथ आपका जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशंस का मार्कशीट्स और सर्टिफिकेट्स है उसका स्कैन कॉपी और उसके साथ अगर आपके पास कोई भी एक्सपीरियंस है तो एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट का स्कैन कॉपी और उसके अलावा अगर आप लोग S C, S T, O B C candidate हो तो उस केस में कास्ट सर्टिफिकेट का स्कैन कॉपी, उसके अलावा पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट के लिए डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट का स्कैन कॉपी और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट के लिए इनकम सर्टिफिकेट का स्कैन कॉपी, ये सब डॉक्यूमेंट्स आपको सीवी के साथ अटैच करके एक सिंगल पीडीएफ बनानी पड़ेगी। और जिस पीडीएफ को आपको इसका जो Official Email Id यहीं पे मेंशन किया हुआ है उसी ईमेल आईडी पे आपको 21 जनवरी 2022 से पहले मेल सेंड करना होगा। और मेल सेंड करने के टाइम आपको सब्जेक्ट में मेंशन करना होगा कि application for the post of, आप कौन सी पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हो उसका नेम, ये मेंशन करने के बाद आपको उस मेल को सेंड करना होगा। नेक्स्ट बात कर लेते हैं सिलेक्शन प्रोसीड्योर के बारे में। तो फ्रेंड्स सिलेक्शन प्रोसीड्योर में आपके बी बी टेक और डिप्लोमा में जितना भी परसेंटेज ऑफ मार्क्स है उसके बेसिस पे आपको शॉर्टलिस्ट किया जाएगा। अगर आप लोग उसमें शॉर्टलिस्ट होते हो तो उसके बाद आपका ऑनलाइन इंटरव्यू होगा और अगर आप लोग इंटरव्यू के लिए शॉर्टलिस्ट होते हो तो उस केस में आपको ईमेल आईडी पे इन्फॉर्म कर दिया जाएगा और ऑनलाइन इंटरव्यू का एग्जैक्ट डेट, टाइमिंग और लिंक आपको ईमेल आईडी पे सेंड कर दिया जाएगा। तो फ्रेंड्स ये है इसका डिटेल्स नोटिफिकेशन और वीडियो का डिटेल्स में इस Official Notification का पीडीएफ मेरे टेलीग्राम चैनल पे शेयर कर दूंगा, आप लोग वहां से चेकआउट कर सकते हो। अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया हो तो जरूर ज्वाइन कर लेना, क्योंकि मैं जो भी वीडियोस बना के यूट्यूब में अपलोड करता हूँ उसका लिंक वगैरह मैं वहाँ पे शेयर कर देता हूँ। अगर आप लोग कोई भी नोटिफिकेशन यहीं पे मिस कर देते हो तो आप लोग हमारे टेलीग्राम चैनल से चेकआउट कर सकते हो। उसके अलावा जॉब रिलेटेड अगर कोई भी न्यूज़ या तो इन्फॉर्मेशन आती है तो मैं टेलीग्राम चैनल पे शेयर कर देता हूँ और आगे भी शेयर करता रहूँगा। और उसके साथ एग्जाम का सिलेबस और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स में टेलीग्राम चैनल पर शेयर कर देता हूँ, तो अभी के अभी हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाए, आप लोगों को भी फायदा मिलेगा। और टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में से मिल जाएगी। आप लोगों में से कौन-कौन इसके लिए अप्लाई कर रहे हो कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। और अगर आपका कोई भी डाउट्स है तो क्वेश्चन है तो आप लोग कमेंट करके पूछ सकते हो। अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन को प्रेस कर दो ताकि आपको आने वाले सारी अपडेट मिल सके। और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करें ताकि मैं मोटिवेशन मिले ऐसे अच्छे अच्छे नोटिफिकेशन आप लोगों के लिए लेके आने के लिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे एक नया जॉब नोटिफिकेशन के साथ। तब तक के लिए गुड बाय, थैंक यू।